नमस्कार, मैं हूँ अतुल सिंघल। आज बजट आया है और बजट के अंदर निर्मला सीतारमन ने बहुत सारी घोषणाएँ की हैं। हमारे साथ हैं श्री विनीत गुप्ता लोहिया, जो निर्यातक हैं और बड़े उद्योगपति हैं। उन्होंने कई मुद्दे उठाए थे, उनसे चर्चा करेंगे कि आज के बजट को वो किस तरीके से देखते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको बधाई देना चाहूँगा कि आपने कई बार जो है कुटीर उद्योग की बात की। आज प्रधानमंत्री जी ने विश्वकर्मा योजना और विश्वकर्मा कौशल अभियान शुरू किया है और उनका ये कहना है कि इससे कुटीर उद्योग को फायदा होगा।
बहुत अच्छी सोच रही मोदी जी की, जो आज बजट के अंदर कर्मकारों के लिए बहुत सी योजनाएँ लेके आए हैं, उसको क्रियान्वयन करने का समय है, लेकिन इसमें सोच का थोड़ा लगता है कि सोच तो बहुत अच्छी है, लेकिन ये किस तरह से इसका क्रियान्वयन होना है, ये समझना होगा। क्योंकि आज हमारे देश के अंदर काफ़ी समय से बड़ी इंडस्ट्री को हमेशा ज़्यादा बढ़ावा मिलता है एक छोटी इंडस्ट्री के मुकाबले।
मोदी जी यही तो बोल रहे हैं कि करोड़ों जो विश्वकर्मा हैं देश में, उन सबको ट्रेनिंग दी जाएगी, उनके लिए योजना लाई गई है और इससे जो है कुटीर उद्योग जो है उनको बढ़ावा मिलेगा।
देखिए, ये योजना बहुत अच्छी है, कुटीर उद्योग को बढ़ावा अगर मिलता है तो इससे अच्छी तो हमारे देश की, क्योंकि जनसंख्या सबसे ज़्यादा है। यूरोप और अमेरिका के देशों के अंदर जो पॉपुलेशन है वो समस्या नहीं है। हमारे देश के अंदर सबसे बड़ी समस्या ही पॉपुलेशन की है कि हमारे यहाँ 130 करोड़ लोग निवास करते हैं, सबको रोजगार देना ये एक सबसे बड़ी समस्या दिन पे दिन बढ़ती जाएगी जब तक इसके ऊपर पूरी तरह ध्यान नहीं दिया जाएगा। हमारे प्रधानमंत्री जी ने इसके ऊपर ध्यान दिया है, इसके ऊपर सोच बनी है, ये बहुत ही सराहनीय कार्य है।
लेकिन सवाल किस लिए? आपने कहा क्रियान्वयन कैसे होगा ये देखना है, आपने एक सवाल खड़ा किया है।
देखिए, क्रियान्वयन का सवाल मैंने इसलिए खड़ा किया है कि पहले से जो कांग्रेस की नीतियों में भी चलता था कि बड़ी इंडस्ट्री को ज़्यादा बढ़ावा मिलता है, छोटी इंडस्ट्री को वो बढ़ावा नहीं मिल पाता। जबकि होता यह है कि बड़ी इंडस्ट्री हमेशा बड़ी मछली छोटी मछली को खा जाती है, क्योंकि बड़े जो लोग हैं वो तो अपने नए टेक्नोलॉजी के हिसाब से मोटा प्रोडक्शन करके चीज़ों को कॉम्पिटिटिव बनाकर काम कर लेते हैं, लेकिन जो छोटी इंडस्ट्री वाला, छोटी पूंजी वाला आदमी इतना बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप नहीं कर पाता, बड़ी इंडस्ट्री नहीं लगा पाता, क्योंकि उसके पास एक लिमिटेड पैसा होता है। तो हमको ऐसे लॉ बनाने पड़ेंगे जिसके अंदर हम छोटी इंडस्ट्री को बढ़ावा देते हुए उनको छूटें ज़्यादा दें, उनको ज़्यादा छूटें दें, और वो बेस भी जो हो वो इस बात के ऊपर बेस हो कि जो जितना ज़्यादा रोजगार देगा उसको उतनी ज़्यादा छूटें मिलें, बजाय इसके कि वो जितना ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करेगा उसको उतनी ज़्यादा छूटें मिलती हैं। इसकी बजाय जो जितना ज़्यादा रोजगार देगा लोगों को उस इंडस्ट्री को ज़्यादा छूटें मिलें। तो ये जो सपना मोदी जी का कर्मकार वाला है तभी ये साकार हो पाएगा, नहीं तो इसके साकार होने के अंदर कहीं ना कहीं प्रॉब्लम आएगी।
आपने बड़ी महत्वपूर्ण बात यह कही कि जो श्रमिक हैं, ज़्यादा श्रमिक अगर फैक्ट्री में होते हैं तो उस फैक्ट्री को ज़्यादा छूट मिलनी चाहिए, बजाय इसके कि वो 100 करोड़, 200 करोड़, 500 करोड़ वाली फैक्ट्री जो मशीनें लाकर फैक्ट्री लगाई जा रही है उसको छूट दी जाए उसकी बनिस्बत।
हाँ जी, मेरा यही कहना है, क्योंकि हमारी जो इंडस्ट्री है वो एक ऐसी होनी चाहिए जो रोजगार को ज़्यादा दे सके, ज़्यादा श्रमिक को अपने यहाँ खपा सके। अगर आज हम नई नई टेक्नोलॉजी में जाएं तो टेक्नोलॉजी तो होनी चाहिए, बिना टेक्नोलॉजी के काम नहीं चलेगा जब तक हम कॉम्पीट नहीं कर पाएंगे, जब तक नई टेक्नोलॉजी नहीं लाएंगे। लेकिन वो टेक्नोलॉजी जो होनी चाहिए वो इस आधार के ऊपर होनी चाहिए, उसका ऐसा मैच होना चाहिए कि जिसके अंदर रोजगार पूरक टेक्नोलॉजी हो। हमें रोबोट की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि रोबोट तो हमारे पास बहुत सारे हैं, 130 करोड़ रोबोट हैं हमारे पास। रोबोट आज करोड़ों रुपए में मिलती हैं, उस वो उसकी ज़रूरत नहीं है। आज हमारे आदमी की कीमत एक करोड़ रुपए से ज़्यादा नहीं है, पचास लाख से ज़्यादा नहीं है, जो पूरे लाइफ में वो कमाता है एक करोड़ भी नहीं कमा पाता। एक करोड़ में एक रोबोट बनता है। तो हमारे यहाँ रोबोट वाली इंडस्ट्री की ज़रूरत नहीं है, हमारे यहाँ तो खुद एक से एक अच्छे कर्मकार मौजूद हैं। आज लोहार लोहार हैं हमारे पास, कितने ए, ए, करोड़ों लोहार हैं, करोड़ों सुनार हैं, करोड़ों आपके बढ़ई हैं, चर्मकार हैं हमारे पास। तो ये हमारी वो है, मोदी जी ने एक बार कहा भी था कि भाई ये हमारे एसेट्स हैं, इनको हमें सही करके यूज़ करना है। लेकिन यूज़ ये जब ही हो पाएंगे जब हम श्रमिक जो ज़्यादा रखता है उस पूरक इंडस्ट्री को हम उसका बेनिफिट देंगे, ताकि वो कॉम्पीट कर सके, बड़ी टेक्नोलॉजी वाली इंडस्ट्री से कॉम्पीट कर सके।
मैं आपकी बात का लोहिया साहब एक मतलब और समझाऊं कि जो सरकार ने आज योजना लागू की है विश्वकर्मा के लिए, विश्वकर्मा नाम से, उसका फ़ायदा जब मिलेगा जब उनको रोजगार मिले इंडस्ट्री में, क्योंकि अकेला श्रमिक, अकेला विश्वकर्मा या अकेला कर्मकार कुछ नहीं कर पाएगा। आप ये कहना चाहते हैं जो मैं समझाऊं?
बिल्कुल, क्योंकि श्रमिक अकेला रोजगार वो बना तो सकता है, लेकिन उसको वो ये अगर ये सोचे एक आदमी श्रमिक जो है या एक कर्मकार ये सोचे कि मैं बना लूंगा और बेच भी लूंगा और एक्सपोर्ट भी कर दूंगा, नहीं कर सकता।
वो तो एक इंडस्ट्री ही वाला कर सकता है जो उन रोजगार, उन श्रमिक को, उन कर्मकारों को काम देगा, उन 500 कर्मकारों को, 1000 कर्मकारों को, 2000 कर्मकारों को काम देगा। और काम देने के बाद जो एक ज़रूरत होगी इंटरनेशनल लेवल पर, जिस चीज़ की ज़रूरत होगी उस टेक्नोलॉजी को रखते हुए उनको काम देगा, तो वही काम कर पाएगा। अगर उसको सहूलियत मिलेगी तभी वो अपने कर्मकार को सहूलियत दे पाएगा। क्योंकि कोई चीज़ का अगर फ़ायदा होता है तो वो सभी में बढ़ता है। ऐसा नहीं होता कि आप उस इंडस्ट्री को दे रहे हैं का मतलब है कि वो इंडस्ट्री वाले को फ़ायदा होगा। वो धीरे धीरे कोई भी अगर चीज़ बढ़ती है तो उसका फ़ायदा उसके जो लोग काम कर रहे हैं उन सबको ही होता है सिचुएशन में, और तभी वो कॉम्पीट कर पाएंगे एक अच्छी टेक्नोलॉ-, टेक्नोलॉजी वाली मशीनरी से, क्योंकि हमको उस मशीनरी से कॉम्पीट करना है, तभी हम रोजगार दे पाएंगे।
और ज़्यादा रोजगार के अवसर होने से लोगों को काम धंधा मिलेगा, साथ में सरकार को रेवेन्यू मिलेगा, मुझे लगता है E S I P F के रूप में अलग।
नहीं, वो मिलेगा, वो E P F E S I तो कर्मकार को ही मिलेगा, उसका फ़ायदा भी उसका होगा। जब उसके हाथ में पैसा ज़्यादा होगा तो हमारी जो इकोनॉमी है वो बढ़ेगी, क्योंकि वो अगर फ्रीज खरीद सकता है, उसके पास कुछ कर्मकार के पास इतना पैसा है, उस श्रमिक के पास इतना पैसा है कि वो फ्रीज कर खरीद सके, तो उसकी इंडस्ट्री वो बढ़ती है, तो एक हमारी इकोनॉमी बढ़ती है, उससे टैक्स आता है गवर्नमेंट के पास। तो ज़रूरत इस बात की है कि ऐसी इंडस्ट्री को, ताकि वो पूरे वर्ल्ड में, क्योंकि आज वर्ल्ड बहुत छोटा है, आज हर जगह कंपटीशन है, हमें चाइना से कंपटीशन करना है। चाइना आज एक से एक बढ़िया मशीनरी लगाए बैठा है, हमें अपने आदमी, अगर हम भी लगा सकते हैं वो इंडस्ट्री, लेकिन अगर हम वो लगाएंगे तो हमारे लोग रोज रोजगार कहाँ से देंगे? तो हमारी ऐसी इंडस्ट्री होनी चाहिए जिसके अंदर दोनों का एक टेक्नोलॉजी भी हो और साथ में उस टेक्नोलॉजी का यूज़ कर्मकारों के द्वारा हो, ताकि हम कंपीट भी कर सकें और लोगों को रोजगार भी दे सकें।
और अभी जो ये योजना है जो आज बजट में जिसका वित्त मंत्री सीतारमण जी ने घोषणा की है, वो एक अधूरी योजना इसको कह सकते हैं, क्योंकि इसमें केवल कर्मकार का ध्यान रखा गया है। इन कर्मकार का जो सामान एक्सपोर्ट करते हैं, जो उनको बिक्री करते हैं, जो उससे जुड़े उद्योग धंधे हैं, उनके बारे में ज़्यादा कुछ नहीं है।
ये भी नहीं, ये भी मैं इसलिए कहना चाहता हूँ कि एक हमारे को दो चीज़ों पर हमने जब ये इंडस्ट्री लगाई थी, आज भी हम इंडस्ट्री जो चला रहे हैं, हमारा सिर्फ एक ही ध्येय है कि हमारा देश, हमारा देश, हमारे लोग, हमारे लोगों को रोजगार मिले और हमारे पास फॉरेन की करेंसी आए, हमारे पास डॉलर आए। हमें ज़रूरत है अपने सामान को बाहर भेजने की, इसीलिए हम एक्सपोर्ट करते हैं। और हमें बड़ी तसल्ली है कि हमने एक ऐसा उद्योग चुना है जिसके अंदर हम पाँच हज़ार लोगों को काम देते हैं।
हम एक्सपोर्ट के करते हैं ताकि एक्सपोर्ट के करने से पैसा आता है, फॉरेन करेंसी आती है। यही दो चीज़ों की ज़रूरत है आज देश को। तो मैं खाली इसलिए नहीं कह रहा, लगाने को बड़ी इंडस्ट्री हम भी लगा सकते, सब पता है, लेकिन सिर्फ हमारा ध्येय पैसा कमाने का है ही नहीं। हमारा ध्येय सिर्फ यही है कि हमारे देश के अंदर ये जो बेरोजगारी वाली समस्या, क्योंकि दिन पे दिन पॉपुलेशन बढ़ रही है, दिन पे दिन बढ़ रही है, कैसे सब लोगों को रोजगार मिले, कैसे मिलेगा, हमारा चिंतन सिर्फ इसी बात पर रहता है हमेशा। तो हम यही बात सोचते हैं कि भाई रोजगार हम कैसे दें, और हमारे पास बहुत अच्छे कर्मकार हैं, हर लाइन के कर्मकार हैं, बस उनको सही दिशा और सही करके बताने की ज़रूरत है कि उनको हम किस तरह से अपने यहाँ ज़्यादा से ज़्यादा फैक्ट्रियाँ लगा सकें इस रोज़गार को देने वाली। एक बात। दूसरा, मैं आज बजट आया, बहुत अच्छा बजट है, इसमें कोई दो राय नहीं है, हमेशा एक अच्छे बजट ही दिए हैं इस सरकार ने, कोई इसमें दो राय नहीं है। पहले ढाई लाख तीन लाख के ऊपर सिर्फ टैक्स की भी छूट इनकम टैक्स की होती थी, आज छः लाख सात लाख के ऊपर कर दिए। लेकिन थोड़ा सा ये स्लैब जो वाला सिस्टम रखते हैं ना, ये स्लैब कम होने चाहिए। ठीक है, आज भी छः से पाँच की है, लेकिन अगर ये तीन ही स्लैब हो जाएं तो that is better way, किसी को प्रॉब्लम ही ना हो, सीधा सीधा काम होना चाहिए ताकि जनरल आदमी भी जो है वो फटाफट ले और कर दे, भाई दस बीस हज़ार देना है टैक्स दे दो भाई।
थोड़ा सा हाँ।
लेकिन आज उसे वो देने के लिए भी ये चाहिए कि भाई पहले ये करो फिर ये करो, मतलब ये एक दिक्कत होती है। तो एक बड़ा सिंप्लिसिटी अगर हो, पांच स्लैब की जगह और तीन ही स्लैब हो जाएं, और ये जो पुराना रिजिम नया रिजिम होने की बजाय एक सिचुएशन ये बन जाए कि भाई ठीक है यार छः लाख रुपए तक कोई टैक्स नहीं, सात लाख की जगह भी छः लाख कर देते कर दें, छः लाख तक कोई टैक्स नहीं, दस लाख तक, दस लाख से ऊपर जो है दस परसेंट दे दो, फ्लैट कर दिया जाए।
मतलब फ्लैट कर दिया जाए
तो एक उसमें एक सीधी सीधी, क्योंकि घुमा के करें या वैसे करें पता तो सबको होता है मेरी जेब से इतना पैसा जाना है।
बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक, जी।
और फिर एक ये होता है, मान लिया एक ये बात गड़बड़ लगती है मेरे को, जैसे मैं हूँ हमेशा मेरे एक अंदर एक आदत है सत्य बोलने की, मैंने एक वो ले रखी है कि भाई जो काम करना है सत्य के ऊपर करना है। अब मान लिया किसी की इनकम सात लाख है, मैं एक आपसे सवाल करता हूँ, सात लाख इनकम है, कोई टैक्स नहीं है, नो डाउट। अब किसी की इनकम सात लाख एक हज़ार है, अब उसको पच्चीस हज़ार टैक्स देना पड़ेगा। अब वो दो हज़ार की चोरी करे, वो छह लाख निन्यानवे हज़ार दिखाए सात लाख एक हज़ार की जगह, क्योंकि चोरी तो चोरी है, चाहे दो हज़ार रुपए के लिए करे, गिल्टी तो है ना।
बिल्कुल ठीक है।
अब उसको सात लाख एक हज़ार के लिए पच्चीस हज़ार टैक्स देना पड़ेगा, तो उसे तो छह लाख पचहत्तर हज़ार दिखा देगा, तो ठीक है।
बिल्कुल
मेरा मतलब कहने का यह है कि ऐसी चीज़ें होनी चाहिए जो वास्तव में थोड़ा सा प्रैक्टिकल सिचुएशन में हो। काम इस गवर्नमेंट ने बहुत बढ़िया कर रही है, इंफ्रास्ट्रक्चर पे इतना बढ़िया काम कर रही है। इस इंफ्रास्ट्रक्चर की वजह से ही आज जो है हम लोगों के माल चार चार दिन में पोर्ट में पहुँच जाते हैं। पहले, आज से पहले दस साल पहले महीने महीने भर में माल पहुँचते थे, टाइम से माल नहीं दे पाते थे, ये तो एक्सपोर्ट के ऑर्डर नहीं हो पाते थे। आज गवर्नमेंट जो है पूरा पैसा इंफ्रास्ट्रक्चर पे खर्च करने के लिए सोच रही है, कितनी बढ़िया बात है, और हो रहा है, दिख रहा है सब चीज़ें। तो इसलिए एक एक चीज़ बहुत अच्छी पॉलिसी ला रहे हैं, इसमें कोई कहीं भी दो राय नहीं है, पर थोड़ा सा हो जाता है अब चूँकि नेचुरल है कि <laughs> सिचुएशन में इसको भी का ज़्यादा नहीं, वो बहुत बढ़िया अच्छा बजट। देखो दो साल पहले तीन लाख के ऊपर ही टैक्स लगता था, आप देखें तो सात लाख की छूट, दुगने की छूट दे चुके हैं। देखा जाए तो पहले तीन लाख के ऊपर टैक्स था और आज जो है सात लाख के ऊपर इनकम टैक्स है, सात लाख तक छूट है। कितना बड़ा दो साल में ही डबल कर दिया, तीन लाख से सात लाख की छूट कर दी। बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा।
ठीक, ठीक है सर, <laughs> Namo Impact से बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और हम ये चाहेंगे कि जो सुझाव दिए हैं गुप्ता साहब ने वो सरकार तक पहुँचें, क्योंकि अभी बजट पर चर्चा चलेगी, बजट को फाइनल होने में समय लगेगा और नया बजट एक अप्रैल से लागू होगा और ये सुझाव सरकार तक हमारी कोशिश रहेगी कि पहुँचे और सरकार इन सुझावों को अमल में अवश्य लाए, ऐसा भी हमारी अपील रहेगी। कैमरामैन वीरेंद्र मिश्रा के साथ अतुल सिंघल, दिल्ली।